Hello everyone and welcome to Candid Treat. और आज मैंने बनाया है eggless tutti frutti cake with super delicious apple filling और ये केक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो सबसे पहले हमें बनाना होगा Apple filling, जिसके लिए यहाँ मैंने दो एप्पल्स को पील करके बहुत ही छोटा छोटा चॉप कर लिया है। और अब इसे एक पैन में डालें, इसमें डालें वन टेबलस्पून बटर, सॉल्टेड या फिर अनसॉल्टेड कोई भी यूज़ कर सकते हैं। इसे एक से दो मिनट के लिए हमें मीडियम फ्लेम पर पका लेना है। तो एप्पल्स को दो मिनट पकाने के बाद इसमें डाल दें दो दालचीनी के टुकड़े, दो से तीन टेबलस्पून चीनी और वन टेबलस्पून ब्राउन शुगर और थोड़ा सा पानी, तीन से चार टेबलस्पून के करीब। और इसके बाद इसमें डाल दें थोड़ा सा नमक और नींबू का जूस। तो जो ये एप्पल की filling हम बना रहे हैं इस केक के लिए, ये बहुत सारी चीज़ों के साथ यूज़ हो सकता है। जैसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं एप्पल पाई की filling के लिए, आइसक्रीम के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अब इसे हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच से आठ मिनट के लिए पकाना है, जब तक कि इसका सॉस अच्छे से थिक ना होने लगे, लेकिन बहुत ज़्यादा भी थिक नहीं करना है। तो जब ये इस तरीके की कंसिस्टेंसी में आ जाए, उसके बाद फ्लेम को ऑफ़ कर दे और इसे ठंडा होने के लिए रख दे। तो हमारा Apple filling हो गया है रेडी। और अब केक बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है 175 ml के करीब मिल्क और इसमें डालें वन टेबलस्पून विनेगर और इसे अच्छे से मिक्स करके रख दें दो से चार मिनट के लिए साइड में। और अब केक बैटर बनाने के लिए एक बोल लें और इसमें डालें चार से पाँच टेबलस्पून अनसॉल्टेड बटर और ये रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। उसमें डालें तीन से चार टेबलस्पून पाउडर शुगर, जो कि है पिसी हुई चीनी। तो यहाँ मैंने शुगर कम यूज़ किया है क्योंकि हम इस केक को बहुत ज़्यादा मीठा नहीं बनाएंगे, क्योंकि Apple filling पहले से ही बहुत ज़्यादा स्वीट है। और अब इसे अच्छे से बटर के साथ मिक्स कर ले दो से तीन मिनट के लिए, बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना। और इसमें डालें चार से पाँच ड्रॉप वनीला एसेंस के। और अब इसमें डालें छः टेबलस्पून के करीब कंडेंस मिल्क। तो यहाँ मैं इस केक को बना रही हूँ अवन में, लेकिन अगर आप इसे बेक करना चाहते हैं बिना अवन के तो मेरे चैनल पे आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएगी जिसमें मैंने बिना अवन के केक को बेक कैसे किया जाता है वो बताया है। और अब इसमें डाल दें दो टेबलस्पून फ्लेवरलेस ऑयल और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। और आपको सारे केक का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और अब इसमें डाल दें वन टीस्पून नमक, two teaspoon baking powder and one teaspoon baking soda. और अब हमें डालना है मैदा, तो सबसे पहले दस टेबलस्पून के करीब मैदा डालें। और मैदा को हमेशा आप छान के यूज़ करें, जिससे कि बैटर आपका लम्प फ्री बनेगा। और उसके बाद इसमें हमें डालना है टूटी फ्रूटी। तो यहाँ मैंने सिंगल एक ही कलर का यूज़ किया है, अगर आप अलग-अलग कलर की टूटी फ्रूटी यूज़ करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं। और अब इसे बहुत ही हल्के हाथों से हमें पहले मिक्स कर देना है।
और अब फिर से सेकंड बैच में हमें फाइव टू सिक्स टेबलस्पून मैदा का और यूज़ करना है। तो यहाँ मैं आपको एक बोल मैदा यूज़ करना है, वो भी मैं आपको बता सकती थी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सबका बोल एक जैसा हो। तो टेबल स्पून से यूज़ करना इसीलिए इजी होता है कि आप इसको धीरे धीरे करके डाल सकते हैं और आपको समझ में आता है कि आप कितना मैदा डालें और कितना नहीं डालें, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा एक्सेस मैदा का भी यूज़ नहीं करना होता है। और अब इसमें हमें डालना है मिल्क और विनेगर का मिक्सचर जो हमने पहले तैयार करके रखा था। तो मिल्क और विनेगर के मिक्स को भी हमें एक साथ नहीं यूज़ करना, आप इसे दो से तीन बैच में करके यूज़ करें। पहले थोड़ा सा डालें और मिक्स करें और उसके बाद फिर से इसमें थोड़ा सा डालें और फिर से मिक्स करें। तो बैटर जो है वो फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए। तो हमारा केक का बैटर हो गया है रेडी और अब एक केक टिन ले और इसे ग्रीस कर ले बटर पेपर से या फिर आप ऑयल से भी ग्रीस कर सकते हैं और इसमें डाल दें केक बैटर। तो यहाँ मैंने जितना केक बैटर यूज़ किया है उसके लिए मैं दो केक टिन का यूज़ कर रही हूँ। तो एक ही इसमें सारा नहीं डालना है क्योंकि यहाँ मैंने जो केक टिन यूज़ किया है वो थोड़ा सा छोटा है, मीडियम साइज़ का नहीं है, स्मॉल साइज़ का, इसीलिए मैंने दो केक टिन का यूज़ किया और इसे बेक कर ले 180 डिग्रीज़ पे 40 टू 50 मिनट्स के लिए, जब तक कि आप इसमें टूथपिक डालें और वो अच्छे से क्लीन ना निकल जाए। और अगर आप इसे विदाउट अवन बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरी विदाउट अवन वाले केक की वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ हमारा eggless vanilla tutti frutti cake हो गया है रेडी। काफ़ी ज़्यादा मॉइस्ट है, सॉफ्ट है और स्पॉन्जी भी है। तो हमारा केक हो गया है रेडी, फिलिंग भी है रेडी और अब इसे हमें करना है डेकोरेट। तो पहले आप केक को दो लेयर्स में काट लें इक्वली और उसके बाद साइड में विप्ड क्रीम की एक बॉर्डर बना दें, जिससे कि जब हम फिलिंग इसके बीच में डालेंगे तो वो साइड से निकलेगा नहीं। और अब इसके बीच में डाल दें हमारी डिलीशियस सी Apple filling. और ट्रस्ट मी, अगर आपने ये एप्पल वाली केक ट्राई नहीं की है कभी तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है। और अब इस लेयर के ऊपर रखें एक और केक की लेयर और हमें सेम प्रोसेस रिपीट करना है सारी केक की लेयर्स पे। तो यहाँ मैंने दो केक बनाया था तो मेरी लेयर्स हुई चार, तो इसी तरीके से मैंने सबको रिपीट किया। तो सारी लेयर्स को लगाने के बाद इसे हमें विप्ड क्रीम से कवर कर देना है। तो आप अच्छे से पहले इसे चारों बगल से क्रीम से कोट कर दें और उसके बाद आप इसे जिस तरीके से भी डिज़ाइन करना चाहते हैं, प्लेन या फिर स्वर्ल बनाना चाहते हैं, तो जैसे भी बनाना चाहते हैं आप उसे डेकोरेट कर सकते हैं उस तरीके से। तो यहाँ मैंने केक को पूरा स्मूथ करते हुए, अच्छे से डेकोरेट करते हुए वीडियो नहीं डाला है क्योंकि उससे वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाता।
और मैंने इसके टॉप पे बनाया है विप्ड क्रीम से रोज़। और अगर आप भी रोज़ बनाना चाहते हैं तो आप मेरी रोज़ वाली वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने इटालियन बटर क्रीम से बनाया है। बट आप सेम प्रोसेस से विप्ड क्रीम से भी बना सकते हैं और अपने केक को डेकोरेट कर सकते हैं ब्यूटीफुल से दिखने वाले रोज़ से। तो ज़रूरी नहीं कि आप इस केक को ऐसे ही डेकोरेट करें, आप कैसे भी डेकोरेट कर सकते हैं, बट आप इस Apple Cake को ज़रूर ट्राई करें क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है।